हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to our platform Crease Crease Convo back after long time और आज हम जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे पाकिस्तान ने अपना स्क्वाड अनाउंस किया है Bangladesh की सीरीज़ के लिए और ये पाकिस्तान का जो है टाइट शेड्यूल आगे से आ जाएगा। पाकिस्तान ने काफ़ी क्रिकेट खेली है जिसकी पहली सीरीज़ जो है टेस्ट मैच की सीरीज़ वो ये Bangladesh वाली सीरीज़ है। इसके लिए पाकिस्तान ने अपना स्क्वाड अनाउंस की है। सेवनटीन मेंबर्स हैं स्क्वाड में। फ़र्स्ट इंप्रेशन तो यही आता है कि जो ये स्क्वाड है वो एक टू मैच होम सीरीज़ के लिए काफ़ी बड़ा स्क्वाड लग रहा है, लेकिन दैट्स समथिंग जो है वो नॉर्मल है पाकिस्तान क्रिकेट में। तो ये तो चलता ही रहता है इस तरह का स्क्वाड तो पाकिस्तान जो सबको खुश करने के लिए एक तरह का स्क्वाड जो है वो पाकिस्तान बनाता ही है। और एक जो मेजर डेवलपमेंट हुई है बिफोर हम सिलेक्शन पे आए कौन कौन से प्लेयर सेलेक्ट हुए हैं, एक मेजर डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान ने ना अपना वाइस कैप्टन जो है वो चेंज किया है। पिछले तीन सीरीज़ से पाकिस्तान ने तीन वाइस कैप्टन चेंज किए हैं और ये थोड़ी सी इंस्टेबिलिटी भी शो करता है पाकिस्तान को अपार्ट फ्रॉम टू कैप्टन्स जो बाबर और बाबर के बाद शान बने हैं। तो अभी शाहीन का वर्कलोड मैनेजमेंट करने के लिए उन्होंने थोड़ा जो है ना वो सऊद शकील को वाइस कैप्टन बनाया है सीरीज़ के लिए।
प्रेस रिलीज में तो यही कहा है वर्कलोड मैनेजमेंट है, लेकिन मेरे ख्याल में जो शाहीन के अगेंस्ट एक कंपेन चली गई है, चलाई गई, वो एक अलहदा बात है। तो मुझे लगता है वो चीज़ है जिसने शाहीन की कैप्टनसी को वाइस कैप्टनसी उससे छीनी गई है। और अगर इस बात को देखा जाए तो सऊद शकील को वाइस कैप्टन बनाना मुझे लगता है वाइस डिसीजन है। तो आई डोंट थिंक सो कि इससे किसी को कोई प्रॉब्लम होना चाहिए, क्योंकि यंगस्टर है, एक अच्छा प्रॉस्पेक्ट है डोमेस्टिक में कैप्टनसी का अच्छा एक्सपीरियंस है। और इन आइडियल वर्ल्ड होना भी ऐसी चाहिए कि यंगस्टर को आप विद द टाइम ग्रूम करें और जैसे ही आपका कैप्टन आउट गोइंग के करीब हो देन वो यंगस्टर उसको ओवरटेक करे एज ए कैप्टन। तो मेरे ख्याल में ये एक अच्छा डिसीजन है।
इन आइडियल वर्ल्ड तो ये होना चाहिए कि आपका वाइस कैप्टन जो है वो यंग हो, उसको आप ग्रूम करें, लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि यहाँ तरह होता नहीं नज़र आता, हर दो साल बाद कुछ ना कुछ आता है, फिर जो उस वक्त प्राइम टाइम पे होता है तो वो कैप्टन बन जाता है। लेकिन एक अच्छा स्टेप तो यूजुअली है ये, वर्कलोड भी मैनेज हो जाएगा और एक अच्छा प्रॉस्पेक्ट भी है शाहीन वो सऊद शकील का। तो इसी तरह अगर बात की जाए कि कंपेन का हिस्सा है कि अगर उन्होंने शाहीन को साइडलाइन करना है, फिर कहीं ना कहीं ये भी कहा जा सकता है कि दोस्ती यारी ग्रुप का जो पार्ट थे एक इमामुल हक, वो भी कहीं ना कहीं जो है वो ड्रॉप हुए हैं।
इमामुल हक को ड्रॉप करना मेरे ख्याल में थोड़ा इनर्ट सा डिसीजन है। इसको आप किसी भी साइड में देख सकते हैं। अगर तो आप ये देखें कि दो न्यू ओपनर्स जा रहे हैं, ये हुरैरा और सैम जा रहे हैं, तो मुझे लगता है Bangladesh जैसी टीम के अगेंस्ट आपको दोनों ओपनर्स को ट्राई करना चाहिए। चूँकि आपका तीसरा ओपनर जो अब्दुल्ला शफीक वो भी स्टिल एक यंग है, मैं नहीं कह रहा उसको आप बाहर कह रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ये दोनों ओपनर्स जो हैं अच्छा प्रॉस्पेक्ट एंड टैलेंट है उनमें, तो किसी एक को भी डिस्कार्ड नहीं करना चाहिए और किसी एक को भी सर पर उठा लेना चाहिए। मेरे ख्याल ये दोनों को साइड बाई साइड चलना चाहिए और असेस करें कि कौन बेहतर ऑप्शन है। तो जहाँ तक इमामुल हक की बात है, बहुत अरसे तक उनमें इन्वेस्ट किया गया, उनको काफ़ी चांसेस भी दिए गए और वो शॉर्ट पैसेज में परफॉर्म भी करते रहे, लेकिन उनकी कोई ऐसा बड़ी परफॉर्मेंस नहीं थी जो उनकी जगह बचा पाती है, स्पेशली ऑस्ट्रेलिया टूर के बाद। तो मुझे लगता है कि इस वक्त उनके ऊपर ये वार होना ही था।
तो ऐसा ही है सिंस इस कम बैक उन्होंने 2022 में अपना कम बैक किया, उन्होंने तीन सेंचुरियाँ नहीं थी, उन्होंने तीनों सेंचुरियाँ जो हैं वो पिंडी की फ्लैट सरफेस पर रही थी और काफ़ी उनकी मिड परफॉर्मेंसेस रही थी। पिंडी के बाद उनकी जो एवरेज थी वो तीस बत्तीस के राउंड बढ़ रही है और मेरे ख्याल से कॉम्पिटिशन भी जो है वो अपनी स्लॉट पे काफ़ी बढ़ा था। पाकिस्तान ने साइम अयूब को भी डेब्यू करा लिया ऑस्ट्रेलिया में, फिर हुरैरा भी डोमेस्टिक में भी और ए साइड में परफॉर्म कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से इमाम का अब अगर टीम से वो लंबे अरसे के लिए या तो लगता है बाहर हो गए हैं या फिर उनके लिए पॉज जो है वो एक इंटरनेशनल क्रिकेट से वो नज़र आ रहा है। इसके अलावा अब ठीक है पाकिस्तान ने बोल्ड कॉल ली, इमाम को ड्रॉप किया, लेकिन फिर वहीं पे पाकिस्तान ने सरफराज को ड्रॉप नहीं किया। एक होम सीरीज़ है आपकी वो भी Bangladesh जैसी टीम के अगेंस्ट, वहाँ भी आपने बैकअप कीपर के तौर पे आपने एक सैंतीस साल के जो है वो सरफराज को रखा हुआ है। हसीबुल्लाह एक बहुत आइडियल ऑप्शन हो सकते थे इस केस के लिए।
हाँ बिल्कुल ऐसे सरफराज नो डाउट एक अच्छे प्लेयर हैं, स्पिन के अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है, टेस्ट क्रिकेट की अभी आप कह सकते हैं कि स्टिल बाकी है, लेकिन आपने जब इमाम जो still twenty seven year old है I guess, तो आप उनको साइडलाइन कर रहे हैं और आप यंगस्टर को वहाँ पे प्रेफर कर रहे हैं, जबकि फिर आपके पास विकेट कीपिंग में बैकअप है। ऐसा नहीं कि या तो आपके पास बैकअप ना हो, रिजवान आपका फ्रंट लाइन विकेट कीपर है जो टीम में खेलेंगे, उसके बाद आपको एक बैकअप में चाहिए, तो बैकअप में एक थर्टी सेवन ईयर ओल्ड की जगह पे आप एक यंगस्टर को रख सकते हो जो टीम के साथ रहेगा, साथ ट्रेन करेगा, टीम के साथ ज़्यादा असिमिलेट होगा, तो आपके फ्यूचर के लिए अच्छा हो। तो मुझे ये लगता है जैसे आपने शुरू में बात की कि सबको खुश करने के लिए एक स्क्वाड बनाया गया है, ये उसी कड़ी का एक हिस्सा है कि सरफराज अहमद को स्टिल स्क्वाड में उन्होंने रखा है।
बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि उनको स्क्वाड के साथ कैरी करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अगर फिर वो लॉन्ग फ्यूचर में आपका कोई प्रोस्पेक्ट नहीं आपको दे सकते हैं या कोई उसका कोई आउटकम नहीं है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने स्क्वाड जो है उसमें हैवीली पेस ऑप्शंस रखे हुए हैं, छः पेस ऑप्शंस हैं अगर आमिर जमाल फिट होते हैं। इसके अलावा जो टेस्ट टीम का रेगुलर पार्ट होते हैं हसन अली और वसीम जूनियर, अभी वो इंजर्ड थे, उनके अलावा छः पेस ऑप्शंस हैं। और फ्रंट लाइन स्पिन ऑप्शन जो है, जेन्युइन स्पिन ऑप्शन है, वो सिर्फ एक अबरार अहमद का स्पिन ऑप्शन है। तो ये कहीं ना कहीं हाईलाइट करता है कि पाकिस्तान जो है वो अपनी स्ट्रेंथ को है उस पर रहना चाह रहा है और ये कहीं ना कहीं डिमांड भी कर रहा है जो क्रिकेटर्स से हैं और जो पाकिस्तान की पिचेज़ हैं उनसे कि ये पाकिस्तान जो है वो पेसी पिचेज़ बनाए, फ्लैट पिचेज़ या स्पिन फ्रेंडली पिचेज़ जो है वो सूट नहीं करेंगे।
छः पेसेस आपने सेलेक्ट तो कर लिए, नो डाउट हमारे पास पेसेस हैं भी सही, लेकिन ये चीज़ हमारी टेस्ट तब जाके होती है जब हम लास्ट टाइम जब ऑस्ट्रेलिया आई थी तब भी पेसेस थे हमारे पास, ऐसा नहीं था कि नहीं थे। इंग्लैंड आई थी, हाँ तब तो हमारे पेसर्स अनफिट थे, लेकिन पेसर्स हमारे पास फिर भी स्टॉक में होते हैं। लेकिन मसला ये है कि जब आपकी विकेट्स फ्लैट होती हैं और टेस्ट क्रिकेट में जो रिक्वायरमेंट होती है वो ये होती है कि आपका बॉलर वाकई ही पेस से बॉल कर रहा हो, उसका बॉल रिवर्स हो रहा हो। लेकिन हमारे जो मोस्टली पेसर्स का इशू ये आ रहा है कि जैसे ही बाल पच्चीस तीस ओवर पुराना होता है, उनकी वो स्विंग और सीम होना तो वैसे बंद हो जाती है। पेस हमारे बॉलर्स की आजकल इतनी आ नहीं रही, मुझे नहीं लगता है अभी तो नसीम शाह इंजरी के बाद आ रहे हैं, I don't know लंबे स्पेल में वो कितना सस्टेन कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो एक चीज़ देखनी पड़ेगी ये कि आपको बॉलर रिवर्स कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। अगर आप रिवर्स नहीं कर पाएंगे तो मेरे ख्याल में छः की जगह पर बारह पेसर्स भी ले जाएँ तो टेस्ट क्रिकेट में आप पहले पंद्रह ओवर तो बड़ी तगड़ी बॉलिंग करते हैं जब बॉल हिल रहा होगा। जैसे ही बॉल पुराना होगा आपके पेसर्स हों देन मुझे नहीं लगता उस चीज़ से कोई फ़र्क पड़ेगा। तो ये डिपेंड करता है कि ऑन दैट डे आपके पेसर्स किस तरह परफॉर्म करते हैं। स्टॉक आपके पास है, इस चीज़ में कोई शक नहीं है।
ऐसे ये थोड़ी सी मेरे ख्याल से पिच से असिस्टेंस जो है वो भी रिक्वायर्ड है पाकिस्तानी बॉलर्स को, क्योंकि लास्ट भी जो पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया में खेली थी वहाँ भी तकरीबन यही अटैक था जो तो उन्होंने शो किया था कि वहाँ पे अच्छी बॉलिंग थी। मीर हमज़ा, खुर्रम शहजाद, आमिर जमाल, इन्होंने अच्छी बॉलिंग की थी। तो अगर यहाँ पे भी थोड़ी सी असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती है तो आई थिंक कि यहाँ पे जितना उन्होंने फर्स्ट क्लास का रगड़ा भी इतना लगाया हुआ है तो उनको थोड़ा सा एक्सपीरियंस होगा और वो यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। चलें फिर आज की मेरे ख्याल से वीडियो हमने स्क्वाड पे थी वो काफ़ी डिस्कस कर लिया हमने। अब आगे काफ़ी क्रिकेट आने वाली पाकिस्तान की, तो होपफुली हमारा कंटेंट जो है वो भी ज़्यादा से ज़्यादा आएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है keep engaging and keep in touch. Thank you so much and see you soon. अल्लाह हाफिज़।